नमस्ते। Ek Phool ki Chah का ये सेकंड पार्ट है, जिसमें सुखिया की असाध्य बीमारी का यहाँ पर चित्रण किया गया है। सभी सभी ओर दिखलाई दी बस अंधकार की ही छाया, छोटी सी बच्ची को ग्रसने कितना बड़ा तिमिर आया। ऊपर विस्तृत महाकाश में जलते से अंगारों से झुलसी सी जाती थी आंखें जगमग जगते तारों से। तो यहाँ अंधकार सभी ओर दिखलाई दी बस अंधकार, अंधकार मीन्स अंधेरा, चारों तरफ क्या दिखाई दे रहा है? अंधकार ही दिखाई दे रहा है। छोटी सी बच्ची को ग्रसने, ग्रसने मीन्स निगलने, कितना बड़ा तिमिर आया है। तिमिर मीन्स भी अंधकार होता है। ऊपर विस्तृत महाकाश में, विस्तृत मीन्स चौड़ा, महाकाश में खुले आकाश में, जलते से अंगारों से झुलसी सी जाती थी आंखें जगमग जगते तारों से। झुलसी सी मीन्स जल, जलती, झुलसी मीन्स जलना। तो यहाँ पर जलते से अंगारों, ये जलते से अंगारों से और जगमग जगते तारों से, इन दोनों में उपमा अलंकार है। तो सभी ओर दिखलाई दी बस अंधकार की छाया। तो यहाँ सुखिया का पिता का कहना है कि चारों तरफ मुझे अंधकार ही दिखाई दे रहा है, चारों तरफ मुझे निराशा ही दिखाई दे रही है, क्योंकि जो महामारी फैली हुई है वो मेरी छोटी सी बच्ची को निगलने के लिए आई है। ये जो कितना बड़ा अंधकार है वो आ, मेरे घर में मेरी बच्ची को निगलने के लिए आया है। ऊपर विस्तृत महाकाश में जलते से अंगारों से, मतलब इस विस्तृत खुले आकाश में जलते से अंगारों से झुलसी सी जाती थी आंखें जगमग जगते तारों से। जो तारे जगमगा रहे हैं वो भी एक जलते से अंगारों की तरह प्रतीत हो रहे हैं, और उसी तरह जो मेरी बेटी है उसकी आंखें भी उस महामारी के कारण जो ज्वर आया है उससे उसकी आंखें जल रही हैं। जलती सी जाती थी आंखें जगमग जगते तारों से। जो कि तारे जगमगा रहे हैं वो भी एक जलते हुए अंगारों की तरह प्रतीत हो रहे हैं। और जो महामारी से ग्रसित मेरी जो बेटी है सुखिया, उसकी भी जो आंखें जल रही हैं। तो यहाँ कवि ने ये सुखिया और सुखिया की पिता के विषय में यहाँ बताया है। नीचे ये इसका, इसके शब्दार्थ और इसका ये भावार्थ भी दिया हुआ है।
सिक्स्थ नंबर है हमारा, देख रहा था जो सो स्थिर हो, नहीं बैठती थी क्षण भर, हाय वही चुपचाप पड़ी थी अटल शांत सी धारण कर। सुनना वही चाहता था मैं, उसे स्वयं ही उकसा कर, मुझको देवी के प्रसाद का एक फूल ही दो ला कर। तो यहाँ सुखिया के पिता के दारुण दुख का ये मार्मिक वर्णन किया गया है। उसकी बेटी को एक महामारी ने से ग्रसित हो गई है, तो उसकी वजह से उसका बहुत ही बड़ा दुख उसके सामने प्रकट हुआ है। तो यहाँ क्या कहा गया है कि देख रहा था जो सो स्थिर थी। सो स्थिर मीन्स पूरी तरह से ठहरी हुई शांत मुद्रा में, क्योंकि वह महामारी से सुखिया ग्रसित हो गई है। नहीं बैठती थी क्षण भर, मतलब उसके पिता का कहना है कि वो एक मिनट के लिए, एक क्षण के लिए भी वो घर में नहीं बैठती थी। हाय वही चुपचाप पड़ी थी अटल शांत सी धारण कर। अब वह महामारी से ग्रसित होने के बाद वह चुपचाप बिस्तर पर पड़ी हुई है। अटल मीन्स दृढ़ होकर के, शांत धारण करके वो अब बिस्तर पर बैठी हुई है। लेकिन वो सही थी जब वो एक क्षण के लिए भी घर पर नहीं रुकती थी। अब यहाँ सुखिया के पिता का क्या कहना है कि सुनना वही चाहता था मैं, उसे स्वयं ही उकसा कर, मुझको देवी के प्रसाद का एक फूल ही दो लाकर। उकसा कर मीन्स उसे प्रेरणा दे करके, वो उससे कहता है, उसे प्रेरित करता है कि वो एक माता रानी के फूल के प्रसाद के रूप में पाने की कोशिश करे और वो मुझसे कहे। तो सुनना वही चाहता था, उसके मुंह से वही वह सुनना चाहता है, बार बार उसे प्रेरित करता है कि वो मुझे फिर से वही शब्द कहे कि पिताजी मुझे देवी के प्रसाद का एक फूल ला करके दे दो। इसके जो शब्दार्थ हैं और इसकी जो भावार्थ है वो भी यहाँ दिया हुआ है। भावार्थ में यही बताया है कि सुखिया का पिता सुखिया की बीमारी के कारण हुई दुर्दशा का जो चित्रण करता है हुआ कहता है कि मैं अपने सामने ही देख रहा था कि मेरी बेटी जो पल भर के लिए भी टिक कर नहीं बैठती थी, एक क्षण के लिए भी घर पर, आज वो शांत पड़ी हुई है, मूर्ति बनकर चुपचाप बिस्तर पर पड़ी है। मैं अब उसे स्वयं ही बार बार प्रेरित कर रहा था कि वह मुझे फिर से वही शब्द कहे, पिताजी मुझे देवी के प्रसाद का एक फूल ला करके दे दो। अब है ये हमारा सेवंथ। ऊंचे शैल शिखर के ऊपर मंदिर था विस्तीर्ण विशाल, स्वर्ण कलश सरसिज विहसित थे पाकर समुदित रवि कर जाल। दीप धूप से आमोदित था मंदिर का आंगन सारा, गूंज रही थी भीतर बाहर मुखरित उत्सव की धारा। तो यहाँ पर मंदिर की जो भव्यता है उसका वर्णन यहाँ किया गया है।
उसका वर्णन यहाँ पर किया गया है कि मंदिर की जो सुंदरता है, ऊँचे शैल शिखर पर, ऊँचे मीन्स ऊँचे शैल शिखर है, पहाड़ की चोटी। मंदिर था विस्तीर्ण विशाल, विस्तीर्ण मीन्स फैला हुआ, विशाल मीन्स बड़ा। स्वर्ण कलश सरसिज, स्वर्ण कलश सरसिज मीन्स कमल के समान सुंदर सोने के कलश व्यसित थे। व्यसित मीन्स चमकते हुए, खिले हुए। और समदित, पाकर समदित रविकर जाल, समदित मीन्स खिला हुआ, रविकर मीन्स सूर्य का जो जाल, जो किरणें थीं, जो सूर्य की किरणें थी वो चारों तरफ जो फैली हुई थी, तो वो एक किरणों का जाल फैला हुआ था। और दीप धूप से आमोदित था। आमोदित मीन्स प्रसन्न, प्रसन्नचित, आमोदित था। मंदिर का आंगन सारा, सारा आंगन गूंज रही थी भीतर बाहर मुखरित उत्सव की धारा। मुखरित मीन्स प्रकट होना। तो यहाँ पर ये जो मंदिर की सुंदरता है उसके विषय में यही बताया गया है कि जो मंदिर की शोभा का वर्णन उन्होंने कहा है कि ऊंचे पर्वत की चोटी पर एक विस्तृत विस्तृत और विशाल जो मंदिर बना हुआ है, उस पर स्वर्ण रूपी जो सोने के जो कलश हैं वो कमल कमल की तरह खिल उठे हैं। सूर्य की खिली हुई जो किरणें हैं, जाल है, उसको पाकर के वो कमल की तरह खिल उठे हैं सोने के कलश। मंदिर का दीप दीप धूप से आमोदित था मंदिर का आंगन सारा, मतलब जो मंदिर के आंगन में दीप और धूप जो प्रज्वलित हो रही है उससे जो सारा आंगन है वो सुगंध से भरा हुआ है। और चारों तरफ गूंज रही थी भीतर बाहर मुखरित उत्सव की धारा। जो उत्सव हो रहा था मंदिर में, उस उत्सव की जो प्रसन्नता चारों तरफ फैली हुई थी, गूंज रही थी। इसका यहाँ पर शब्दार्थ और इसकी व्याख्या भी दी हुई है, इसका भावार्थ भी दिया हुआ है कि ऊंचे पर्वत की चोटी पर एक विस्तृत और विशाल मंदिर खड़ा था। उसके सोने के कलश सूर्य की किरणों से चमकते हुए ऐसे लग रहे थे जैसे सूर्य की खिली हुई किरणों का स्पर्श पाकर के सुनहरे कमल खिल उठे हों। मंदिर का सारा आंगन धूप दीप की सुगंध से भरा हुआ था, अर्थात महक रहा था। मंदिर के भीतर और बाहर मनाए जा रहे उत्सव की प्रसन्नता चारों तरफ उसकी आवाज़ गूंज रही थी।
एट्थ है, भक्त वृंद मृदु मधुर कंठ से गाते थे सभक्ति मुदमय, पतित तारणी पाप हारणी माता तेरी जय जय जय। पतित तारणी तेरी जय जय, मेरे मुख से भी निकला, बिना बढ़े ही मैं आगे को जाने किस बल से निकला। तो यहाँ पर यहाँ पर भक्तजन भक्ति के भाव में डूबकर और मंत्र मुग्ध होकर के माँ का गुणगान कर रहे हैं। तो यहाँ देखिए कि जो भक्त हैं, भक्तों का जो समूह है वो मृदु मधुर कंठ से, वृंद मीन्स समूह और मृदु मीन्स मीठा, मधुर मीन्स मीठा, मीठे कंठ से गा रहे हैं सब भक्ति भक्ति के साथ, मुदमय मुदमय मीन्स प्रसन्नता सहित, पतित तारणी पापियों का तारने वाली और पापों का उनका हरण करने वाली, हे माता तेरी जय जयकार हो, हे माता तेरी जय जयकार हो, पतित तारणी पापियों को तारने वाली तेरी जय जय हो। मेरे मुख से भी निकला, तो इसी तरह सुखिया के पिता के मुंह से भी निकला कि पापियों को तारने वाली हे माता तेरी जय जय हो, बिना बढ़े ही मैं आगे को जाने किस बल से निकला। तो यहाँ सुखिया का पिता आगे नहीं भी जाता है तो भी वो बताने किसी दूसरी शक्ति के कारण वो आगे किसी बल से या ढिकला, ढिकला मीन्स किसी के द्वारा ढीला गया हो, मतलब उसको आगे उसे धक्का दिया गया हो, उस कारण वो आगे माँ के समीप पहुँच जाता है। कोई एक अदृश्य शक्ति होती है जो उसे उसे माता रानी के पास पहुँचा देती है। इसके शब्दार्थ और इसका भावार्थ भी यहाँ यहाँ दिया हुआ है कि पापियों को तारने वाली और सबके पापों को दूर करने वाली माँ तेरी जय हो जय हो। यह देख कर के सुन कर के सुखिया के पिता के मुख से अनायासी माँ की जय जयकार निकल पड़ी और उसने कहा, हे पतित पतित तारणी माता तेरी जय जय जय, लोगों का उद्धार करने वाली माता तेरी जय जय जय। वह आगे बढ़ने का प्रयास किया भी नहीं, किए बिना ही वह मालूम किस अज्ञात शक्ति के जोर से आगे जा पहुंचा, अर्थात जानबूझकर बढ़ने का प्रयास नहीं किया, बल्कि लोगों की भीड़ के धक्के लगने से वह अपने आप ही आगे अर्थात अंदर जा पहुंचा। तो यहाँ मृदु मधुर और वह मेरे मुख में अनुप्रास अलंकार का प्रयोग किया गया है।
तो यहाँ देखें आपने फाइव टू एट्थ का भावार्थ सुना और शब्दार्थ सहित आपको ये इजीली समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।